तो भाई WWE का surprising unpredictable premium live event money in the bank को होने में सिर्फ कुछ ही time बाकी है जो कि भाई पुरी तरह से आपको surprise कर देगा क्योंकि भाई WWE के money in the bank 2023 में बहुत सारे interesting returns and then भाई बहुत ही surprising winner आपको देखने को मिलने वाले है and then भाई money in the bank 2023 के जो matches होने वाले हैं वो पुरी तरह से unpredictable होने वाले हैं तो भाई इस वीडियो को पुरे लाज तक देखिए है चैनल पर है तो अपरी subscribe जरू कर देगा है काफी interesting WWE से related वीडियो जाती रहती है and then भाई हाँ इस वीडियो को पुरे लाज तक जरूर देखिए हुए काफी interesting वीडियो होने वाले है तो भाई money in the bank 2023 का जो match card है वो बहुत ही छोटा है and then भाई इस match card में आपको बहुत ही effective matches देखने को मिलेंगा भाई current favorite है गुंतर जो की अपने intercontinental championship को return करने के अधने भाई इसमें आपको Randy Orton का भी return देखने को मिल सकता है जीतने वाले अंधन भाई कुछ source का ये कहना है कि आपके LA Knight जीतने वाले हैं बट भाई आपको बता दू WWE current plan की है LA Knight को as a winner money in the bank and then भाई LA Knight आपको money in the bank briefcase जीतते विना जाराने वाले हैं and next match जो होने वाला है women's ladder match होने वाला and then भाई ये match card भी बहुत ही interesting है क्योंकि भाई इसमें new talent है and then भाई legend भी है और भाई ऐसे में winner जो हैं पुरी तरत है unflictable है बट भाई आपको बता दूँ इसमें US guy current favorite है जो की women's ladder match को जीत सकती है and then भाई money in the bank को भी जीत सकती है next अगर हम बात करें तो भाई ओ कोई और match नहीं है भाई बहुत ही interesting match होने वाला है Dominic Mysterio versus Cody Rhodes का एक जो की WWE का one of the best face and then भाई एक WWE का one of the best heel है and then भाई इस match में जो chances हैं Cody Rhodes के पूरे 90% and then भाई 10% Dominic Mysterio के chance है और भाई इसमें return बहुत ही बड़ा rumor है कि Brock Lesnar आपको देखने को मिल जाएंगे and then भाई Brock Lesnar destroy भी कर सकते है Cody Rhodes को at money in the bank में क्योंकि भाई पुरी तरह से rumor है Brock Lesnar और Brock Lesnar का return भी देखने को मिल सकता है next match जो होने वाला है वो होने वाला WWE World Heavyweight Championship and then भाई ये कोई और नई Finn Balor vs Seth Freak and Rollins का match होने वाला और भाई ये match भी बहुत हार्ड हीटिंग होने वाला है और भाई इस match को जीदने के लिए current favorite जो है कोई और नई Seth Freak and Rollins है और अपने title को defend कर लेंगे money in the bank में और भाई rumor जो है बहुत ही surprising superstar कोई और नई Drew McIntyre लगा दिया है यूँ कहें तो भाई WWE इस storyline को बहुत ही आगे बहुत ही दिनों से progress कर रही थी भाई यो कोई और नई The Bloodline का Civil War है जो कि WWE Money in the Bank का main event होने वाला है and then भाई इस match को WWE बहुत ही जादे hype की है और भाई इस match में current plan ये है कि The Osos जो होने वाले है और The Tribal Chief Roman Reigns को pin करने वाले है और भाई इस match में ऐसा rumor का कहाना है कि Solo Seiko and Roman Reigns loss लेने वाले है में भी भाई देखिये क्या होता है क्योंकि भाई उसो जो है उपरी तरह से betting odds में आगे है और भाई कुछ ऐसा भी rumors है कि इसमें आपको new member देखने को मिल सकता है The Bloodline का जो कि Roman Reigns के तरफ से आये तो भाई बहुत सारी interesting चीज़े होने वाली है तो I hope आपको वीडियो चली को ये तो please like कीज़ेगा चैनल अपने तो please subscribe भी कीज़ेगा कमेंट में अपने अपनियान जरूर सेयर कर सकते हैं आप तो बीडियो चली पीस लाइक जरूर कीज़ेगा तो ठैंक्स भार आचीन तब तक के लिए धन्यवाद मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में